हेलो लोको पायलट एस्पायरेंट्स, आज के इस वीडियो में हम ये चर्चा करने जा रहे हैं कि मानसिक क्षमता को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि मनोवैज्ञानिक परीक्षण के दौरान आपके मानसिक क्षमता की जांच की जाती है। मानसिक क्षमता यानी दिमाग की क्षमता। तो कौन-कौन से कारक हैं जो हमारी मानसिक क्षमता को प्रभावित करते हैं, नकारात्मक रूप से या सकारात्मक रूप से, अच्छा प्रभाव डालते हैं या बुरा प्रभाव डालते हैं। तो जो चीज़ें हमारे दिमाग पर बुरा प्रभाव डालती हैं उन चीज़ों से आपको बचना होगा साइको तक, और जिन चीज़ों का हमारे मस्तिष्क पर अच्छा प्रभाव पड़ता है, जो हमारी मानसिक क्षमता को बढ़ाती हैं, उन सब चीज़ों को हमें करना होगा, जिससे अभ्यास के साथ-साथ हम अपने मानसिक क्षमता को भी बढ़ा सकें। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में चर्चा किया था कि शारीरिक, शारीरिक क्षमता को बढ़ाने के लिए अच्छा डाइट और अच्छा एक्सरसाइज, संतुलित एक्सरसाइज, मतलब बैलेंस डाइट और प्रॉपर एक्सरसाइज अगर हम करेंगे तो अपनी शारीरिक क्षमता को बढ़ा सकते हैं। तो हमारी मानसिक क्षमता को बढ़ाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा और जो हमारी मानसिक क्षमता को कम करते हैं उन चीज़ों से हमको कैसे बचना होगा, इन चीज़ों की जानकारी इस वीडियो में हम लेने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हमारे माइंड के ऊपर किन-किन बातों का असर पड़ता है, हमारे दिमाग के ऊपर यानी हमारी मानसिक क्षमता के ऊपर किन-किन बातों का प्रभाव पड़ता है। तो हमारे माइंड के ऊपर जो सबसे पहला असर पड़ता है वो है हमारी बॉडी का। हमारा बॉडी, हमारा शरीर मन को किस तरह से प्रभावित करता है ये हम जानेंगे, और साइको तक हम अपने शरीर को उस तरह से रखने की कोशिश करेंगे जिससे हमारी मानसिक क्षमता बढ़े और हमारा प्रदर्शन परीक्षण के दौरान बेहतर हो सके। दूसरा जो हमारे दिमाग पर प्रभाव डालता है वो है डाइट, यानी भोजन या आहार। कहा भी जाता है जैसा होगा अन्न वैसा होगा मन, यानी मन को, माइंड को या ब्रेन को शक्तिशाली करने के लिए, पावरफुल बनाने के लिए, बेहतर प्रदर्शन के लिए हमारा डाइट कैसा होना चाहिए, किन-किन चीज़ों से हमें बचना है जो हमारे दिमाग को नकारात्मक प्रभाव डालते हैं, किस तरह के भोजन से हमें बचना है जो हमारे दिमाग पर नकारात्मक प्रभाव डालते हैं, और कौन-कौन सा डाइट हमें निश्चित रूप से लेना चाहिए जिससे हमारी मानसिक क्षमता बढ़ेगी। माइंड के ऊपर जो तीसरा फैक्टर प्रभाव डालता है वो है ब्रीदिंग, यानी हमारी सांस। हमारे सांस का भी हमारे मस्तिष्क पर प्रभाव पड़ता है, हमारी मानसिक क्षमता के ऊपर प्रभाव पड़ता है। तो श्वास किस तरह से लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए, कितनी मात्रा हाई वायु की हमके हमें लेनी है सांस के द्वारा, इन सभी बातों को, और श्वास हमारे मन से भी, मानसिक स्थिति से भी गहरी तरह से संबंधित होता है। जिस तरह की मानसिक स्थिति होती है उसी तरह की हमारी श्वास की गति भी होती है। तो श्वास को नियंत्रित करके हम अपने माइंड को कैसे नियंत्रण में रखेंगे और मानसिक क्षमता को कैसे बढ़ाएंगे, हमें ये भी जानना पड़ेगा।
मानसिक क्षमता को प्रभावित करने वाला चौथा फैक्टर है वाटर, पानी। हमारा शरीर 70% पानी से बना हुआ है और हमारा मस्तिष्क में भी पानी 70% से ज़्यादा, 80% के आसपास हमारे मस्तिष्क में पानी होता है। तो हमारा मस्तिष्क पानी से किस तरह, पानी की कमी से किस तरह से प्रभावित होता है और पानी के लेवल को बनाए रखने के लिए हमें क्या-क्या करना होगा, किस तरह से पानी पीना होगा, कितनी मात्रा में पानी पीनी होगी और कब कब पीना होगा, इन सभी चीज़ों को जानना होगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट और महत्वपूर्ण है हमारा थॉट यानी हमारे विचार। हम अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारे दिमाग में हमेशा विचार उत्पन्न होते रहते हैं, हमारा ब्रेन थॉट प्रोड्यूस करते रहता है और ये थॉट दो तरह के होते हैं, सकारात्मक और नकारात्मक। तो किस तरह से हम साइको तक नकारात्मक विचारों से बचें और सकारात्मक विचारों को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दिमाग में प्रश्रय दें, सकारात्मक विचारों का प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा करें, जिससे हमारा बेहतर प्रदर्शन साइको में हो सके। तो मानसिक क्षमता को प्रभावित करने वाली ये जो सारे फैक्टर हैं, इनकी डिटेल में अब हम एक एक करके चर्चा करेंगे, जिससे, जिसका ख्याल आपको परीक्षण के तैयारी के दौरान और परीक्षा हॉल में भी विशेष ख्याल रखना है। इन सभी चीज़ों को, शारीरिक स्थिति कैसी होनी चाहिए, आप आज से डाइट कैसा खाना लेना, सर, आर, किस तरह से भोजन करना और किस तरह का भोजन करना आरंभ करें, श्वास की गति कैसी होनी चाहिए, श्वास किस तरह से लेना और छोड़ना है और श्वास से मन को कैसे कंट्रोल करेंगे, पानी और थॉट, इन सभी चीज़ों के बारे में इसके आगे की जानकारी आप हमारे अगले वीडियो में देखेंगे। हमारे वीडियो को देखते रहिए, फॉलो करते रहिए। धन्यवाद।